कमलाथ ने मद्देप्रदेश के CM पत्रेश दिपा देने से पहले भुपाल में एक प्रेश कॉंफरेंस की CM की रूप में यह कमलाथ की आकरी प्रेश कॉंफरेंस थी ऐसे स्थिति में सभी पत्रकारों के शंगरोध में रहने का निर्देश दिया गया है मेडिया रिपोर्टों में कहा जा रहा है कि जिस पत्रकार की बेटी में कोरोना वायरस का संक्रमन पाये गया था उसमें अब कोरोना वायरस का टेस्ट पोजिटिव भी मिला है इसके साथ प्रिशासन अबुन नेताओं की सूची बना रहा है जो उस प्रेस कॉन्फरेंस में मौझो थे कॉरोना वायरस के संचरन के बाद से सामुदा एक संचरन सबसे बड़ा कारण है यही कारण है कि संकरमित ब्यक्ति के संपर्क में आने के बाद अन्य लोगों को भी कॉरोना वायरस से संकरमित होने किया संका होती है प्रेस कॉन्फरेंस में मौझो सबे पत्रकारों का परिक्षण इहतियान किया जा रहा है और उन्हें फिलहाल कॉरेंटाइन में रहने का निर्देश दिया गया है मता दें कि देश में कॉरोना वायरस के मामले बढ़कर 500 से जादा हो गये है कॉरोना वायरस ने 11 लोगों के जान भी ले लिए मध्यपदेश में इन दोर में कॉरोना वायरस के 5 नए मामले सामने आये हैं जिसके बाद सहर में कर्फियू लगा दिया गया है राजी में भुपाला और जबलपूर में पहले से ही कर्फियू लागू है अन्य जिलो में ताला बंदी कर दी गई है देश में कॉरोना वायरस के प्रिसार को रोकने के लिए सरकार बहुत गंभीर है यहीं वज़ा है कि सरकार शक्त हो रही है मंगलवार रात आट बजे पिया मोधी ने देश को शमोधित किया और अपने शम्बोधन में पिया मोधी ने पिया मोधी ने 14 अपरेल तक देश बर में लोकडाउन की घुश रा कि संजुक्त राष्ट ने कॉरोना वायरस से खिलाप लडाई में भारत के साथ एक जूडता ब्यक्त की है इसके अलावा विश्व संगठन की स्वाइस्ट एजेंसी डबलु एचो के एक सिस अधिकारी के कोबिन 19 वेश्वीक में हमारी सिने मटने के लिए प्रधान मंत्री ने नंजमोधी के 21 दिन के लॉकडाउन कदम की प्रशन सेकी है जिससे ब्यापक और मजबूत कहा गया संजुक्त रास्ट समाचार ने मंगरवार को ट्विट किया कोबिन 19 ने खिलाप लडाई में संजुक्त रास्ट भारत के साथ एक जूटता में खड़ा है ने वे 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 रूम से वे वे लाइव कि लबूत